Hello DC fans, welcome back to my channel Dastan TV. तो डीसी से रिलेटेड कुछ अपडेट्स हमको मिल रही हैं। तो पहली अपडेट की बात करें तो आउट ऑफ नोवेयर जिसे हम कहते हैं, एक अनाउंसमेंट आ गया वार्नर ब्रदर्स की तरफ से कि सुसाइड स्क्वाड की एक एनीमे मूवी बनेगी। Suicide Squad isekai टाइटल है इस एनीमे का और इसका छोटा सा एक टीज़र भी रिवील किया गया है यूट्यूब पे, आप जाके देख सकते हैं। अच्छा गाइज, इज़ीकाई का मतलब ये होता है कि ये एक कैटेगरी है फैंटेसी मूवीज़ की। इसमें होता यह है कि कोई कैरेक्टर ट्रांसपोर्ट हो जाता है किसी नए और अनफैमिलियर वर्ल्ड में, यानी हो सकता है थोड़ा सा मैजिक वाला कॉन्सेप्ट हो कि डीसी के कैरेक्टर ट्रांसपोर्ट हो जाएं किसी दूसरे वर्ल्ड में। तो Suicide Squad isekai टाइटल है इस मूवी का और एक पोस्टर भी रिवील किया गया है जिसमें हमें हार्ली क्विन दिख सकती है और जोकर भी अपीयर हो रहा है इस मूवी में। लेकिन इस पोस्टर को अगर आप गौर से देखें तो हार्ली क्विन ने कुछ बैचेस पहन रखे हैं, तो जोकर का तो सिंबल है ही उन बैचेस में, इसके साथ साथ पीस मेकर और डेड शॉट का भी बैच मौजूद है। यानी कि जब प्रॉपर ट्रेलर आएगा इस एनिमे का तो हो सकता है उसमें हमें पीस मेकर और डेड शॉट का कैरेक्टर भी दिखाया जाए। और ये जो एनिमे है इसका डीसी यूनिवर्स से कोई लेना देना नहीं है, ये एक स्टैंड अलोन मूवी रहेगी। और आप जानते ही हैं इस वक्त एनिमे की पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा है, तो शायद इसलिए वार्नर ब्रदर्स कोशिश कर रहा है कि ये जो फ़ैन बेस है एनिमे का, तो इसमें डीसी को किसी तरीके से पॉपुलर किया जा सके। दूसरी अपडेट है सुपरमैन एंड लुइस से लेके। आप जानते हैं इसका सीज़न फोर ग्रीनलिट कर दिया गया है, तो रिपोर्ट्स निकल के आ रही हैं कि 2024 यानी नेक्स्ट ईयर ही हमें इसका सीज़न फोर देखने को मिलेगा और हो सकता है सीज़न फोर इसका लास्ट सीज़न हो। सीज़न थ्री की जब एंडिंग हुई थी तो शायद कुछ लोगों को पता हो, सुपरमैन और डूम्सडे की फाइट हो रही थी, तो वहीं पे क्लिफ हैंगर था, यानी शो को ख़त्म कर दिया गया था। तो उम्मीद की जा रही कि सीज़न फोर में हमें ये पता चलेगा कि सुपरमैन दरअसल मारा गया है। ये थोड़ा सा लोगों का कहना है कि हो सकता है डेथ ऑफ सुपरमैन वाला जो कॉन्सेप्ट है उसे सीज़न फोर में यूज़ किया जाए। और तीसरी सबसे बड़ी अपडेट ये कि सुपरमैन लेगेसी जो मूवी है उसके बारे में जेम्स गन ने ये बताया है कि इसका जो स्कोर है यानी जो थीम है वो इस वक्त उस पर वर्क चल रहा है, यानी सुपरमैन की थीम जो है उस पर वर्क चल रहा है। और आप जानते हैं थीम किसी भी सुपर हीरो की एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है और सुपरमैन की थीम तो आप जानते ही हैं, आज तक जितनी भी थीम्स आई हैं सभी ज़बरदस्त रही हैं, चाहे आप हेनरी कैविल के सुपरमैन की थीम सुन लीजिए या क्रिस्टोफर रीव के सुपरमैन की जो थीम थी, सभी अच्छी रही थी। तो उम्मीद करते हैं सुपरमैन लेगेसी की जो थीम होगी गाइज वो भी एकदम ज़बरदस्त होनी चाहिए, टेन आउट ऑफ टेन होनी चाहिए। तो यही कुछ अपडेट्स थी डीसी से रिलेटेड और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.